नमस्कार, LearnTogether चैनल में आपका स्वागत है। आज हम Look, जिसका हिंदी में मतलब होता है देखना, के बारे में बात करने वाले हैं। साधारण सा Look बोलना बंद करें और सीखें कुछ नए और शानदार तरीके Look बोलने के। इन फ्लैशकार्ड्स के माध्यम से हम आपको GLANCE, GAZE, STARE, PEER और GAPE जैसे शब्दों के अर्थ और उदाहरणों को हिंदी में बताएंगे ताकि आपकी englishvocabulary बेहतर बने। तो चलिए शुरू करते हैं। Other ways of saying look. हम पहले word से शुरू करेंगे जो है GLANCE। GLANCE का मतलब होता है to take a brief or hurried look, यानी नजर डालना। इसका यूज Sentence Example के साथ समझते हैं। Riya glanced at her watch. Riya glanced at her watch. रिया ने अपनी घड़ी पर नजर डाली। नेक्स्ट है GAZE। GAZE का मतलब होता है to look steadily and intently, यानी किसी को निहारना। इस शब्द का सेंटेंस में यूज करके देखते हैं। He could only gaze at her in astonishment. He could only gaze at her in astonishment. वह केवल आश्चर्य से उसे देखता रह गया। Moving on, moving on to next word जो है STARE। STARE का मतलब होता है टू Look फिक्सेडली और वेकेंटली, यानी किसी को आंख गड़ाकर देखना या घूरना। इस शब्द का उपयोग सेंटेंस में करके देखते हैं। He stared at her in amazement. He stared at her in amazement. वह आश्चर्य से उसे देखता रहा। Proceeding to our next word जो है PEER। PEER का मतलब होता है टू Look विद डिफिकल्टी और कॉन्सेंट्रेशन, यानी ताकना या सावधानी से देखना। इस शब्द का उपयोग सेंटेंस बनाकर देखते हैं। Jia peered at her in suspicion. Jia peered at her in suspicion. जिया ने संदेह से उसकी ओर देखा। फाइनली Look शब्द की जगह आप यूज कर सकते हैं GAPE। GAPE का मतलब होता है to stare with one's mouth open wide in amazement or wonder, यानी किसी को एकटक घूरना। इसका सेंटेंस में यूज करके देखते हैं। She gaped at the view. She gaped at the view. वह इस दृश्य को एकटक देखती रह गई। यहाँ पर हमारा आज का वीडियो खत्म होता है। उम्मीद है आपको आज के वीडियो से नए वर्ड्स सीखने में मजा आया होगा। अगर आपके पास कोई सुझाव या प्रश्न है तो कृपया नीचे कमेंट्स में लिखें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you for watching this video. Meet you next time.